जीवन में सब कुछ मिल सकता है, किंतु सब कुछ देकर भी जीवन नहीं मिलता है। जो व्यवहार आपको अच्छा नहीं लगता है, वो दूसरों के साथ मत करो। धन तो संसार में बहुत लोग छोड़ जाते हैं, लेकिन अच्छा नाम बिरले ही लोग छोड़ जाते हैं। रुपए पैसे नहीं, कुछ पुण्य भी कमाओ, ताकि मृत्यु के बाद लोगों के दिल में ज़िंदा रह सको। आपको कोई अच्छा दे या बुरा, आप सभी को आज से सिर्फ़ स्नेह दो, सहयोग दो और क्षमा करिए। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ Suresh Shrimali और आप देख रहे हैं 11 मार्च शनिवार आज का राशिफल। शनिदेव आप पर कृपा बरसाएँ, ऐसी मैं उनसे प्रार्थना करता हूँ। मेरे प्रिय साथियों, दो इंपॉर्टेंट बातें आगे बढ़ने से पहले। पहला तो आप अपनी पर्सनल या प्रोफेशनल लाइफ को लेकर मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं तो मैं कुछ डेट्स आपको दे रहा हूँ। 10, 25, 27, 28 मार्च को मैं मुंबई में हूँ, 11 मार्च नागपुर, 12 मार्च को नासिक, 18 मार्च दिल्ली, 19 मार्च इंदौर, 26 मार्च रायपुर, अप्रैल में 1 और 23 अप्रैल को दिल्ली, 2 अप्रैल कोलकाता, 8 अप्रैल हैदराबाद, 9 अप्रैल बेंगलुरु, 14 अप्रैल जयपुर, 15 अप्रैल को लखनऊ, 16 अप्रैल बनारस, 22 अप्रैल को मुंबई रहूँगा और मई महीने में विदेश यात्रा पर हूँ। 6 और 7 मई को काठमांडू, 13 से 17 मई सिंगापुर और 26, 27, 28 मई को मैं दुबई में रहूँगा। दूसरी बात, 19 मई को मैं आपको जोधपुर आमंत्रित कर रहा हूँ। शनि जयंती पर हम एक विशेष अनुष्ठान कर रहे हैं। उस अनुष्ठान में आप अपने सुख समृद्धि के लिए भाग लीजिए। आप दीक्षा भी प्राप्त करेंगे और मुझसे पर्सनली मिलकर अपनी समस्याओं का समाधान भी प्राप्त कर सकेंगे। मेरे प्रिय साथियों, आज सबसे पहले हम गुरु मंत्र में बात करेंगे। अज्ञात भय अगर आपको भी है, अननोन फियर, तो उससे बचाव के लिए विशेष उपाय। छह राशि के बाद मैथोलॉजी स्पेशल बात करेंगे। भुजा और छाती पर क्यों लगाया जाता है तिलक। कार्यक्रम के अंत में एस्ट्रो ज्ञान में शनि की दशा में अगर उसकी मंगल की अंतर्दशा आ जाए तो क्या फल मिलेगा। लेकिन शुरुआत गुरु मंत्र से। अज्ञात भय की बीमारी अगर आपको है, उसे दूर करने के लिए शनिवार के दिन किसी जरूरतमंद व्यक्ति को काले तिल से बने पकवान और काली उड़द की दाल का दान करें। सूर्य अस्त के बाद पूर्व दिशा की ओर बैठकर सुंदरकांड का पाठ करें, उसे सुन लें। शनिदेव और बजरंग बली आप पर कृपा बरसाएँगे और आपका अज्ञात भय छूमंत्र हो जाएगा। चंद सेकंड आप लोगों को लूँगा आज की कुंडली और आज के पंचांग को लेकर। प्रिय साथियों, आज रात को दस बजकर पांच मिनट तक चतुर्थी और बाद में पंचमी रहेगी। आज सुबह सात बजकर दस मिनट तक चित्रा नक्षत्र और बाद में स्वाति नक्षत्र रहेगा। ग्रहों से बनने वाले कल की तरह वाशी योग, आनंद आदि, सुनफा और बुधादित्य योग के साथ तो मिल ही रहा है, लेकिन ध्रुव योग और सर्वार्थ सिद्धि नए दो राजयोग बन रहे हैं। वहीं अगर आपकी राशि मिथुन, कन्या, धनु और मीन है तो हंस योग, वृषभ, सिंह, वृश्चिक और कुंभ है तो शश योग का लाभ मिलेगा। वहीं आज चंद्रमा और केतु का ग्रहण दोष रहेगा। चंद्रमा आज तुला राशि में रहेंगे और आज के दिन अगर आप किसी शुभ और मांगलिक कार्य के लिए शुभ समय की तलाश में तो दो बार मिलेंगे। दोपहर सवा बारह से डेढ़ बजे तक अभिजीत मुहूर्त है और दोपहर को ढाई से साढ़े तीन बजे तक लाभ और अमृत का चौघड़िया है। कोशिश करिएगा सुबह नौ से साढ़े दस बजे तक राहु काल के समय शुभ और मांगलिक कार्य नहीं करने चाहिए। आइए राशिफल की शुरुआत मेष राशि से करते हैं। शादीशुदा है तो लाइफ पार्टनर वरना लव पार्टनर से मनभेद और मतभेद बुलाइए, खुश रहिए, खुश रखिए। आज का दिन इसी में शुभ रहेगा। ध्रुव सर्वार्थ सिद्धि और वाशी योग के बनने से वर्क प्लेस पर आपकी प्रेजेंटेशन और प्रोग्रेस को देखते हुए प्रिय साथियों, बॉस और आपके कलीग आपकी सराहना करते हुए नहीं थकेंगे। बिजनेस पर्सन को कंपनी की तरफ से स्कीम और नए फायदे मिल सकते हैं। सरकारी महकमे से जुड़े हुए लोगों को लाभ मिल सकता है और आज कुछ इनोवेटिव और क्रिएटिव आइडियाज अपनाकर दिन को शुभ कर देंगे। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स के दिमाग में बड़े शानदार आइडियाज आएंगे जो भविष्य को बना देंगे। वीकेंड पर घर में किसी तरह का निर्माण करवाना चाहते हैं तो पहले परिवार की सलाह लीजिए, एक तरफा फैसला लेने से बचिए। ट्रैवल करते हैं, परिवार के साथ एंजॉय करना चाहते हैं तो उसके लिए प्लान आप कर सकते हैं। स्वास्थ्य की बात करते हैं मेरे प्रिय साथियों, आज आपके स्वास्थ्य में कुछ रुकावट आ सकती है, तकलीफ आ सकती है और ट्रैवल में ड्रिंक और ड्राइव बिल्कुल नहीं करें, रैश ड्राइविंग नहीं करें। वृषभ राशि की बात करते हैं। पुरानी शारीरिक और मानसिक बीमारी में कमी या उससे छुटकारा मिल सकता है। वर्क प्लेस पर आपके आलस्य के चलते आप पर वर्कलोड ज्यादा रहेगा, जिससे अगर आप बांट देते हैं तो आपको एक्स्ट्रा टाइम मिल जाएगा वीकेंड को एंजॉय करने के लिए। आधे अधूरे काम को नए अंदाज में पूरा करेंगे तो सफल होंगे। नए व्यापार के लिए या व्यापार में नएपन के लिए, पार्टनरशिप में बढ़ाने के लिए या कुछ आपको कोई ऑफर मिलता है तो उसे हाथ से न जाने दें। कोई भी शुभ और मांगलिक कार्य या फिर कोई डिसीजन लेते हैं, ट्रैवल करते हैं, मीटिंग करते हैं, फैसला करते हैं, दोपहर को सवा बारह से डेढ़ या दोपहर को ढाई से साढ़े तीन के बीच में करिए और जो अवसर मिले यानी मौका मिलता है तो चौका लगाइए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, दूसरों की नकारात्मक बातों की वजह से आप भी नकारात्मक आज हो जाएंगे, इससे बचिए। लव पार्टनर, लाइफ पार्टनर में रोमांच और रोमांस बढ़ेगा। तनाव को दूर करिए, ट्रैवल करिए, अच्छा गिफ्ट पार्टनर को दीजिए। सेहत के मामले में कुछ सर्दी जुकाम या मौसम का बदलाव आपको परेशान कर सकता है, ख्याल रखिएगा। मिथुन राशि, आज आपको एक अच्छा स्टूडेंट बनना है, इसी से आपके जीवन में बदलाव आएंगे। आज कुछ नया सीखिए, नया अप्लाई करिए, कुछ परिवर्तन जरूर करिए। बुधादित्य वाशी ध्रुव और सर्वार्थ सिद्धि योग के बनने से आपके काम में सिद्धि होगी। वर्क प्लेस पर आप अपने काम पर फोकस करेंगे तो एक्स्ट्रा एडवांस में काम चुरा, समय चुरा लेंगे ताकि वीकेंड को एंजॉय कर सके, अपनों को टाइम दे सके। बिजनेस पर्सन को चौकन्ना रहना पड़ेगा। कोई भी चोरी, दुर्घटना, कोई धोखाधड़ी आपके साथ हो सकती है। निगाहें अपने काम पर रखिए। जनरल एग्जाम हो या कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले स्टूडेंट को अपने दोस्तों से बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। सोशल मीडिया से अच्छी जानकारी मिलेगी। वीकेंड पर परिवार और दोस्तों के साथ अच्छा म्यूजिक, अच्छा ट्रैवल, अच्छा लाभ आपके पार्टनर को खुश कर देंगे। सेहत के मामले में आज आप लकी हैं, लेकिन मसल पेन थोड़ा परेशान कर सकते हैं, ख्याल रखिएगा। कर्क राशि, जमीन और जायदाद के मामले सुलझाइए। खरीदना बेचना हो, रेनोवेशन, डॉक्यूमेंटेशन कुछ भी हो सकता है।
जो लोग अपने काम से बोर हो चुके हैं, मेरे प्रिय साथियों, जो लोग बोर हो चुके हैं उनको आज मूड में थोड़ा बदलाव करने की जरूरत है। मनपसंद काम करिए और फैशन, पैशन, हॉबीज की तरफ ध्यान दीजिए। वर्क प्लेस पर छोटी छोटी बातों को तूल देने से बचिए। को वर्कर्स के साथ विवाद बढ़ सकता है, वरना ग्रहण दोष की वजह से थोड़ा अज्ञात भय, घबराहट, बेचैनी, डर और चिंता सताएगी। बिजनेस पर्सन्स अपने व्यवहार में नरमी रखेंगे तो अच्छा रहेगा, वरना आज कोई लीगल कॉम्प्लिकेशन या किसी से झड़प हो सकती है। रिश्तों में कोऑर्डिनेशन बिठाओगे तो सबका साथ आपको मिल जाएगा। स्वाभिमान के तरह या स्वाभिमान के साथ जिए, रिश्तों की डोर कमजोर न पड़ने पाए। सेहत के मामले में आज आपको पेट की तकलीफ परेशान कर सकती है। कम और समय पर भोजन करिए, आनंद उठाइए। सिंह राशि, साहस, करेज, एंथुजियाज्म आपके भीतर रहेगा। वर्क प्लेस पर आप अपने काम में इतने मग्न हो जाएंगे कि समय का आपको पता ही नहीं चलेगा। बिजनेस में नई टेक्नोलॉजी, नए प्रोडक्ट, नए लोगों के साथ जुड़ना, नए प्रकार से धन कमाने के मौके मिलेंगे। रिकॉर्ड तोड़ना है आपको, ये याद रखिएगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अनावश्यक की बातों और सोशल मीडिया और दूसरी चीजों पर इतना टाइम वेस्ट कर देंगे कि आपका समय आज जाया हो जाएगा। स्मार्ट वर्क करके आप समय बचाने की कोशिश करें। जो अपने भविष्य को आनंदमय बनाना चाहते हैं उसे अपने वर्तमान समय को बर्बाद नहीं करना चाहिए। परिवार में थोड़ी बहुत तो अनबन चलती है, लेकिन आपकी वजह से वो अनबन कहीं बढ़ ना जाए, इस पर ध्यान दीजिए। आज आप यात्रा में जा रहे हैं तो इन्फेक्शन का खतरा है। आज यात्रा में पूरी प्लानिंग करेंगे तो लाभ मिल सकता है। कन्या राशि बात करते हैं। पैसा कितना है, पैसे से पैसा कैसे कमाया जाए, सेविंग कैसे की जाए, आने वाले खर्चों के बारे में विचार करिए कि आपके पास क्या तैयारी है। वर्क प्लेस पर ऑफिशियल और अनऑफिशियल ट्रैवल हो सकते हैं। किसी से मीटिंग आपको रास आ सकती है। आप अपने सुझाव जरूर दीजिए, मौका मिलने पर चौका लगाइए। मैन्युफैक्चरिंग यूनिट वाले लोगों को मुनाफा तो मिलेगा, लेकिन तय समय पर ऑर्डर आपके कंप्लीट होने चाहिए। टेक्नोलॉजी और लोगों में कहीं इनके मोटिवेशन भरने की कोशिश करेंगे। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स आज पढ़ाई के साथ कुछ धन कमाने का अवसर मिलेंगे। कंपटीशन हेल्दी होना चाहिए और दोस्तों के साथ ग्रुप डिस्कशन करिए, लाभ मिलेंगे। आज अचानक से कहीं पैसा मिल सकता है, पैसे से पैसे कमाने का अवसर मिलेंगे। वीकेंड पर फैमिली और फ्रेंड्स के साथ प्लेजर टाइम आप व्यतीत करने वाले हैं। मीठा कम खाइए और कम भोजन करिए, समय पर नींद लीजिए, इसी में स्वास्थ्य में आपकी भलाई है। मेरे प्रिय साथियों, आइए छह राशि बाद मैथोलॉजी स्पेशल बात करते हैं कि भुजा और छाती पर क्यों लगाया जाता है तिलक। भुजा पर तिलक इसलिए लगाया जाता है क्योंकि भुजा का संबंध शुक्र से होता है। भुजा पर तिलक लगाने से शुक्र ग्रह को मजबूती मिलती है। इस स्थान पर तिलक लगाते समय हम भगवान को अपनी भुजाओं में वास स्थापित करते हैं। छाती पर तिलक इसलिए लगाते हैं ताकि मन में भगवान का वास बना रहे। ग्रह बहुत प्रभावशाली होते हैं। ग्रहों के प्रभाव से व्यक्ति के मन में भय, क्रोध, लालसा, अशांति ये भाव उत्पन्न होते हैं। मेरे प्रिय साथियों, इसी व्याकुलता को रोकने के लिए छाती पर तिलक लगाने की महत्वपूर्ण परंपरा है। छाती पर तिलक लगाने से केतु के दुष्प्रभाव में भी कमी देखी जाती है। बात करते हैं तुला राशि की।
आज विवेक, एंथुजियाज्म, धीरज, धैर्य में अगर वृद्धि करी तो आपका दिन बन जाएगा। वर्क प्लेस पर टाइम पर पंक्चुअलिटी और साथ में डेडिकेशन, डिसिप्लिन अगर आपने दिखा दिया तो एक्स्ट्रा एडवांस में समय चुरा लेंगे फैशन, फैशन हॉबीज या वीकेंड को एंजॉय करने के लिए। सीनियर कोलीग और हमारे बॉस से ताल्लुकात अच्छे रखोगे तो आपके आने वाले दिनों में जॉब में तब्दीली होगी, परिवर्तन अच्छा होगा। बुधादित्य ध्रुव और सर्वार्थ सिद्धि योग के बनने से बिजनेस पर्सन के लिए शुभ संकेत लेकर आ रहा है। कस्टमर की संख्या बढ़ सकती है, लेकिन आफ्टर सेल सर्विस अच्छी करिए। कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले स्टूडेंट के लिए आज एकाग्रता बनाए रखना बहुत जरूरी है। परिवार में यदि आपको लगता है कि आप समय कम दे रहे हैं तो आज आप उन्हें समय दीजिए, सरप्राइज पार्टी दीजिए। स्वास्थ्य थोड़ा पहले से बेटर है, लेकिन फिर भी ट्रैवल में आपको सावधानी जरूर रखनी चाहिए। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। कानूनी दावपेच थोड़े आपको भी सीखने चाहिए, टेक्नोलॉजी सीखनी चाहिए, कहां गलती और कमी रह गई इस पर विचार करिए। वर्क प्लेस पर आप काम में सजग होकर और कोशिश करेंगे तो कम से कम गलतियां होंगी, अन्यथा सीनियर जूनियर भी आप पर शर्मिंदा होंगे। बिजनेस पर्सन्स को नीति बनानी चाहिए, डिसीजन लेते समय भावुक नहीं होना चाहिए। आज कम रिस्क वाले काम करें तो लाभ मिलेगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स आपके लिए एज यूजुअल दिन है, लेकिन कुछ गलतियां आप करने वाले जिसका खामियाजा भी आपको भुगतना पड़ेगा। ग्रहण दोष के बनने से घबराहट, बेचैनी, डर और चिंता, लापरवाही आपको परेशानी में डाल सकती है। जो लोग शराब या सिगरेट और दूसरे नशे करते हैं, आज उनकी सेहत में बुरे बदलाव आ सकते हैं, ध्यान रखना होगा। आइए बात करते हैं धनु राशि की। अपने नैतिक मूल्य, जिम्मेदारी और कर्तव्यों को निभाकर आज आपको अच्छा फील होगा। वर्क प्लेस पर आपको अपने काम में जल्दी से जल्दी नहीं दिखानी चाहिए जल्दीबाजी, बल्कि समय पर काम पूरा करने के लिए मोडस ऑपरेंडी तैयार करिए। लालच से आपको तकलीफ हो सकती है। बिजनेस पर्सन को सतर्क रहना होगा क्योंकि विरोधी पक्ष आपकी कमजोरियों का लाभ उठाने की कोशिश कर सकते हैं। सक्सेसफुल बनना है तो अलर्ट रहिए, दुनिया आपको स्मार्ट बना देगी। जनरल एग्जाम या कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले स्टूडेंट के कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। जल्दी ही आपको मेहनत का फल मिलेगा। फैमिली में जितना हो सके शांत रहने की कोशिश करें क्योंकि अपनों से बड़ों के साथ विवाद की स्थिति बन सकती है। सेहत के मामले में आपको वजन अब घटाना होगा। वॉक करिए और समय पर भोजन और समय पर नींद लीजिए, रात को देर पर मत जागिए। बात करते हैं मकर राशि की। आज अपने पैटर्नल्स, ददियाल से संबंध और संपर्क बढ़ाइए। वर्क प्लेस पर वर्कलोड बढ़ने से, रेस्पॉन्सिबिलिटीज बढ़ने से लापरवाही और गलती के चांसेस बढ़ने वाले हैं। जो लोग food and beverages, hotel, restaurant का बिजनेस कर रहे हैं, टूर्स एंड ट्रैवल का बिजनेस करते हैं, उनके लिए लाभदायक समय है। आज अपने काम पर जोर देना चाहिए। ग्राहकों को आकर्षित करने के लिए कुछ इनोवेटिव क्रिएटिव आइडियाज को अप्लाई करिए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अपने उद्देश्य को पूरा करने के लिए, सफलता का स्वाद चखने के लिए लगातार प्रयास और अपने काम पर ध्यान ही आपको आगे रखेंगे। फैमिली में एक अच्छा आज गेट टुगेदर हो सकता है, प्लानिंग हो सकती है ट्रैवल करने की, एंजॉय करने की। बात करें सेहत की तो शारीरिक तौर पर तो आप फिट रहेंगे, लेकिन मानसिक रूप से आप तकलीफ में आ जाएंगे, इसलिए योग, प्राणायाम, एक्सरसाइज का सहारा लीजिए। आइए अब बात करते हैं कुंभ राशि की। स्पिरिचुअलिटी, दान, पूजा पाठ, धर्म कर्म में आपका मन लगेगा। किसी की मदद करने मौका मिले तो चूकिएगा मत।
वर्क प्लेस और काम की स्थिति संतोषजनक रहेगी। काम को लेकर थोड़ा भार ज़रूर महसूस होगा। बिज़नेस पर्सन को कानूनी नियम, कानूनी नियमों का पालन करना चाहिए, नई टेक्नोलॉजी अपनानी चाहिए। स्मार्ट वर्क कैसे किया जाए इस पर विचार करिए। वीकेंड पर स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, पढ़ाई में मन भटकना, सोशल मीडिया और दोस्तों के साथ मन लगने की वजह से आपका टाइम वेस्ट हो सकता है। फैमिली को सही ढंग से चलाने के लिए लव पार्टनर, लाइफ पार्टनर के साथ सुर, ताल और लय शानदार रखिए। रोमांच और रोमांस बढ़ेगा, अच्छी शॉपिंग हो सकती है। स्वास्थ्य को लेकर आज आप जो सजग हैं वो आपको लाभ भी देगा। मीन राशि, आज ट्रैवल में तकलीफ आ सकती है। किसी और को भेज दें, छोटी कर दें यात्रा या वर्चुअल कर लीजिए। ग्रहण दोष के बनने से पैसा फंसना, नुकसान और धोखा, वर्क प्लेस पर तनाव की स्थिति बनने वाली है। आपकी गलती और लापरवाही आपको तकलीफ में डाल सकती है। बिजनेस पर्सन में जितना है उतने में संतोष करना है, यानी जो प्राप्त है वही पर्याप्त है। नई जॉब के लिए आज प्लानिंग करना या अप्लाई करना शुभ रहेगा। जनरल एग्जाम हो या कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करने में आज अकारण का भय, दूसरों में कहीं ना कहीं आपको लगेगा सब अच्छा कर रहे हैं, आप ही बुरा कर रहे हैं, यही आपको तकलीफ डाल सकता है। यदि आप घर में बड़े हैं तो जिम्मेदारी निभाते हुए परिवार में एकता के लिए कुछ स्पेशल और सरप्राइज करिए। अचानक से आज ट्रैवल करना, स्वास्थ्य में ट्रैवल में तकलीफ आ सकती है, इसलिए अलर्ट रहना पड़ेगा। एलर्जी की समस्या परेशान कर सकती है। आज किसी को पैसा उधार देना भी पड़ सकता है। मेरे प्रिय साथियों, आइए अब कार्यक्रम के अंत में एस्ट्रो ज्ञान में बात करते हैं कि अगर आपको शनि की दशा चल रही है, उसमें मंगल का अंतर है तो क्या होगा। देखिए, शनि और मंगल दुश्मन है। मंगल को हमारे ज्योतिष में सेनापति का दर्जा मिला है और इसे एक आक्रामक और क्रूर ग्रह भी माना गया है। जब शनि की महादशा में मंगल की अंतर्दशा आती है तो कई बार इंसान की जिंदगी में मुश्किलें बहुत आती हैं। हर काम डिले और बनते काम बिगड़ते हैं। स्वभाव में भी उग्रता आती है और गुस्सा अधिक बढ़ता है, इससे दुश्मन बढ़ते हैं। लव पार्टनर, लाइफ पार्टनर में गलतफहमियां, टकराव और अलगाव की स्थिति पैदा करती है। एलर्जी की तकलीफ होना, ब्लड की तकलीफ होने लगती है और दुश्मन इतने बढ़ जाते हैं कि लीगल कॉम्प्लिकेशन फंस जाते हैं और चोट दुर्घटना में ऑपरेशन की नौबत आ जाती है। ध्यान रखिएगा। मेरे प्रिय साथियों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। आप मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं या टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी हासिल भी कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद। जय जय शनिदेव, जय जय शनिदेव। प्रिय साथियों, कलयुग में सबसे ज्यादा अगर भयभीत कोई इंसान किसी ग्रह से है तो वो शनिदेव है। जबकि शनिदेव ना तो किसी से दुश्मनी करते हैं और ना दोस्ती करते हैं। वो तो सिर्फ आपके अपने कर्मों के फल आपको देते हैं। लेकिन जाने और अनजाने में हमसे कई गलतियां हो जाती हैं, उसी से ही हम परेशान होते हैं। शनि की दशा, अंतर्दशा, शनि की ढैया, शनि की साढ़े साती, शनि का किसी प्रकार से अगर कुंडली में दोष है तो 19 मई शनि अमावस्या पर आप सभी को मैं आमंत्रित कर रहा हूं जोधपुर में। आप पधारिए, आपके हाथों से, आपके परिवार के हाथों से एक ऐसा अनुष्ठान करेंगे जिससे हमारे जीवन के सारे कष्ट समाप्त हो जाएंगे।
आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र के विद्वान पंडितों से कुछ ऐसा अनुष्ठान करेंगे कि आपके जीवन में सदैव के लिए कष्ट समाप्त होकर सुख, समृद्धि और शांति आएगी। दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद।